आज मैं बात करूंगी इस वीडियो में भिक्स बेबी रब के फायदे के बारे में लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप से छोटी रिक्वेस्ट है यदि आप मेरे चैनल जीयस यानी ग्यान सीबी पर पहली बार आएं है तो लाल बटन दबा के मेरे चैनल को जरूर सस् हूँ और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर सेर कीजिए चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं भिक्स बेबी रब के फायदे आप इस बात से अंताजा लगा सकती है कि यह अधिकांस लोग की पसंद है हर घर में इसका उप्योग जरूर होता है भिक् नाक में नहीं डालना चाहिए भिक्स बेबी रब इस्तमाल करने के लिए अपनी उंगलियों पर थोड़ी सी मात्रा ले और इसे बेबी की छाती पर गर्दन पर या पीट पर धीरे-धीरे हलके हातों से मसाज करना है अब हम बात करेंगे इस वीडियो में किस उमर के बच्चे के लिए भिक्स बेबी रब का इस्तेमाल किया जाता है तीन साल और इस से अधिक उमर के बच्चों में भिक्स बेबी रब को सुरच्चित माना गया है तीन बरस से अधिक उमर के बच्चों और बेशक में भिक्स बेबी रब का उपयोग सुरच्चित रूप से किया जा सकता है जब सर्दी या जुकाम बढ़ जाते हैं और नाक में कौन जक्चन बढ़ जाने की इस्तिती में भिक्स बेबी रब फायदे पहुंचाता है और अतिरिक्त बलगम से राहत देता है अब हम बात करेंगे इस फीडियो में नवजात सिसु को हम क्या हम भिक्स बेबी रब लगा सकते हैं तो इसका जबाब नहीं आप नवजात शीशु को भिक्स बेबी रब नहीं लगा सकते हैं भिक्स बेबी रव को आप किसी भी medical एक्टोर या ओनलाइन से आप इसको बहुती आसानी से खरी सकते हैं भिक्स बेबी रव लगाने से पहले अपने हातों को अच्छी तरह साफ कर ले उसके बाद ही भिक्स बेबी रव से अपने बेबी को मालिस करना है नाक में मुख के आसपास इसे नहीं लगाना है